प्रश्ट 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 एब दो कि अग्यां है यह थी दिखा दो बेचारा एक गधे का बोज्ट लाद दिया गया उसपर है ना देवी जी हमें तो लगता है कि एक गढ़े का नहीं कई गढ़ों का बोज लाग दिया गया है इस पर है ना अभी मज़ा आएगा देखना हेवल हाँ हाँ गिता संबाला यहां पर रग दो कामिनी यह क्या हरकत थी अभी किता भी गिर पड़ती तो गीरी तो नहीं क्योंना लेकिन गेरी क्यों नहीं अ कर T किताबों ने जब उपर से गिर्दा शुरू किया होगा ना तुन्हें नीचे देखा होगा तुन्हें अइसास हुआ कि वह कहा गिर रहे हैं जट से उन्होंने अपनी गलते सुदार ली होगे और वापस से ले गए होगे शट आप देवी जी जग कभी अनुत्तरित हो जाती है तेरी कहती है कि शट आप गीता विश्वास है जी हाँ बोली क्या बात है मुझे आपकी मदद चाहिए मदद कैसी मदद मेरे पती गायब हो गया है देवी जी इसमें हमारी ये देवी जी क्या कर सकती है इन्हें किसी को गायब करना नहीं हाता गंगधर प्लीज देखिए आप वहाँ गुमशुदा डिपार्टमें में जाकर इश्टिहार दे दीजिए ओके मेरे पती लापता नहीं हुए वो गायब हो गया है मेरा मतलब है वो दिखाई नहीं देते ओहो ओहो दिखाई नहीं देते हमारे यहां भी एक ऐसा प्राणी है जिसका नाम है बाकू वो भी प्राय दिखाई नहीं देता है न देवी जी आप समझ नहीं रहे है मेरे पती आज तो पहल जेजे रिसर्ट सेंटर में जबर्दस्थ हंगामा हुआ जेजे रिसर्ट सेंटर के सभी कमेटी मेंबर्स हॉल के बाहर चीकते चिलाते हुए निकलाए और चबूतरे पर खड़े होकर कहने लगे कि उन्होंने जेजे साहब के भूत को देखा था जो वहाँ उन्हें सजा देने के लिए आया हुआ था सभी कमेटी मेंबर्स की मान सिक्स्थिती बहुत खराब है इन में से एक मिस लीला का कहना है कि ये काम जेजे साहब के भूत का नहीं बलकि किसी इन्विजिबल मैन का है मिस लीला के अंदाजे के मुताबिक ये काम जरूर किसी वेग्यानिका है जो जेजे रिसर्ट सेंटर में अपने उपर किये गए बुरे बरताओं का बदला लेने के लिए आया था दूसरी तरफ आज शाम एक और अच शान्ती ने अपने पती प्रोफेसर बटाओं नेकर के खायब हो जाने की रिपोर्ट दर्ज करवाई है उनका कहना है कि उनके पती अद्रिश्य हो गए है काबिल एक और है कि प्रोफेसर बटाओं नेकर जेजी रिसर्ट सेंटर में कई दिनों से काम कर रहे थे शान्ती जी आपका कहना है कि आपके पती प्रोफेसर बटाउने कर अद्रिश्य हो गए हैं क्या ये वाकई पॉसिबल है क्या आप दोनों का कोई सुब़ जगड़ा तो नहीं हुआ था वो मुझसे नारास थे मैंने उन्हें कभी नहीं समझा आज सुबह उनने मेरे बेटे से कहा कि वो अद्रिश हो गए है और फिर वो तरवाजा खुलकर बाहर चले गए वो सचमुच अद्रिश हो गए है वो जहां कहीं भी हो मैं उनसे माफी मांगती हूँ वो वापस घर लोटा है मैं बहुत शर्मिंदा हूँ प्लीज कम हो ले की से नताशा हमें वो हत्यार मिल गया है जिसकी हमें तलाश थी हत्यार कौन सा हत्यार वही जवे जह मारी मायवी शक्तियों की कमी पूरी कर सकता है इंविजीबल मैन यानि अद्रिश्य मानव अगर यह आद्रिश्य हो कर हम तो शक्तिमान के हातों से बच सकते हैं लेकिन हमारे हातों से नहीं बच पाएगा वो शक्तिमान कि तर लगाने का पॉस्क इसी बिल्डिंग में लेकिन होशारी के साथ सर यह तो अपनी बिल्डिंग है और आप अपनी बिल्डिंग में मैं सम्झा नहीं सर महता अगर तुम्हें इतनी समझ होती तो आज तुम मेरी जगह होते तुम्हें मालू है यह बिल्डिंग मैंने पात साल पहले बनवाई थी और तब से यह बिल्डिंग से भाव लगादार गिरते चले आ रहे हैं लेकिन मैंने मैंने आज तक भाव कम नहीं किये इसलिए अब तक हमारे 80% फ्लैट नहीं भीके और अब यह फ्लैट्स भिकेंगे भी नहीं क्योंकि मैं इन फ्लैट्स को खत्व कर जाना चाहता हूं लेकिन टेक इजी महता टेक इजी अफिर बीमा कमनी वालों को भी तो कुछ काम करना चाहिए हम कब तक बीमा कमनी के किस्त भरते रहेंगे अरे हां ये तो मैंने सोचा ही नहीं इसलिए कहता हूं महता सोचा कम किया करो और काम ज्यादा किया करो तुम लोग क्या सोच रहे हो जाओ अपना काम चुरू करो ओके बस चलो अधा गंटा अधा गंटा अधा गंटा अधा अधा गंटा कि अधा कि अधा कि अधा गंटा अधा अधा एधा अधा व ट। आ हमाएध्ड अधिक्त अधा अधे गंटे ने इस प्रिलिंग के चिक्ट थि अधे घंटे में इस पेल्लिंगे चीथे ॐच्वे न, अधे घंटे में इस पेल्लिंगे… देरी आवारा मों पिलिए भूप जब वफ जुबारा लुबारा लुबा अफ वुब, जब भीए जिए है तुम्य हूब निसने बोट जब अझानी मैं जानता हूं कि तुम यहां तुम मेरी निजरों से नहीं छिप सकते हैं वाकई तुम जीनियस है शक्तिमान तुमने मुझे अग्रश होने के बावजूद देखिया वरना आज तक मैं दिखाई देने के बाद भी किसी को नजरी नहीं आ रहे हैं तुमने अच्छाई का साथ यह प्रफेसर शक्तिमान उनके साथ है जो अच्छाई और सच्चाई का साथ देते हैं शक्तिमान तुम्हारी काबलियत की कद्र करता है प्रफेसर शक्तिमान यह भी तुम्हारी काबलियत है क्योंकि एक समझदार आदमी ही दूसरे समझदार आदमी की कद्र कर सकता है कोई शक नहीं कि तुम ग्रेट हो प्रफेसर मगर अपनी महांता साबित करने के लिए अपने घर को छोड़ कर अपनी पत्नी को परिशान करना यह कहां कि महांता है वो भी उनी में से हैं जो हमेशा मुझे नजर अंदाज करती हैं और सिर्फ उसे सबक सिखाने के लिए मैंने घर छोड़ने की धंकी दी थी ताकि उसे मेरे कीमत कुछ पता चले नहीं सच तो यह है कि तुम्हारी पतनी तुम्हें बेहत चाहती है शायद ओक यह समझD तुम नहीं जानते प्रफेसर वह तुमारे लिएंत परेशान है घर जाब प्रफेसर औसे अपनी गलती का एहसास ह वो लोग सच मुछ ग्रेट होते हैं प्रोफेसर जिन्हें दूसरों के अहसास का अहसास होता है जाओ अपने घर जाओ जी प्रोफ अधरी होते हैं स्कूल को प्रोफोस्तों देखनें करें लेकिन अब इस्कूल को दहरी हो रही हैं चलौ फटा अधियार हो जाओ अच्छा सुनो बाहर की कुछ चीज़े मत खाना अपना टिफिन खाओ ओके मम्मे बाई बटा बाई बाई माथर सहाब यही है प्रोफेसर भटाउनिकर का बेटा हलो बेटे हलो अंकल आपको नहीं है अभी तो बेटा तुने मुझे अंकल कहा ना मैं तुम्हारा अंकल हूँ येलो चौकले लेलो बेटे शर्माओ मत हुआ अभी लोगे तो मम्मी को कैसे पता चलेगा येलो बेटे चौकले लेकिन आप मम्मी को मत बता ना नहीं बताओंगा बेटे नहीं बताओंगा का यह है Thank you uncle कोई बात नहीं बिटा मैं जानता हूँ कि मेरे जाने के बाद तुम्हें मेरी कीमत मालूम हुई होगी तुमने देखा शांती आज शहर में ही नहीं सारे देश में एक ही चर्चा है इन्विजबल मैं याने ये तुम्हारा पती तुम देखना चाहोगी शांती अब तो तुम्हें पता चली गया होगा के तुम्हारा पती कितना महान है कितना ग्रेट है कितनी बड़ी इजाद किया है उसने काश तुमने इजाद ना की होती क्या कैसी भखवास कर रही हो तुम्हें तुमने मुझे हमेशा दुख दे मेरे लेमस्यवतों का पहार खड़ा किया अधी जिन्दगी तर तुमने कुछ ना करके मुझे परेशान किया और अब कुछ किया तुम्हें मेरी ममता चेंदे का अविश्कार किया अपने बैच्चे के लिए दुश्मन इजार किये तुमने मतलब मतलब हमारा राजू हाँ राजू अपना राजू अपना राजू वह अच्छने भी हत्तारों के बीच पता नहीं किस हालत में होगा अब उसके जिम्हेदार भी तुम हो शांती है शांती हुआ क्या है अपने राजू को यह चिठी देखर गए है वो लोग अगर रात तक उनको फॉर्मूला नहीं लुटाया तो अपने राजू को मार डालेंगे हाँ हाँ फॉर्मूला हाँ तुम जानती हो शांती है कितने साल लगे इस फॉर्मूली को बनाने में कितना दुख उठाए मैंने इसके लिए और मेरा बच्चा मैंने भी तो उसके लिए दुख उठाए है इतने सालों से पाल पॉसकर उससे बढ़ा किया है आगर मेरे बच्चे को कुछ हो गया ना तो मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी कभी माफ नहीं करूंगी इंस कि अब आप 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 अप कि अब प्रोफेसर का बच्चा अब तक आया क्यों नहीं कहीं वो इन्विस्बल बनकर आ गया तो अब नो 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 यह डॉक्टर सामरी का घर है यहां आने वाले हर जिन्दा आदिमी के जिस्म के साथ साथ उसकी रूह भी देख लेता है डॉक्टर सामरी यहां आकर वो कभी नहीं छुप सकता कि वह आगए है कम कि अब कि कि हुआ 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 ह लोग वो आ गया I know I know वो वहाँ पर है जहां जहां उसके कदम पढ़ेंगे यह लाल लाइट चलेगी सच मुझ चालाख है प्रोफेसर मगर शेर की मान के अंदर किसी की चालाखी नहीं चलती अब इस जुए बिल्ली के खेल को खत्म भी करो सामरी यस माथूर यह लोग कि बस प्रोफेसर बस हमें पता चल चुका है कि तुम यहां आ गए हो अब सीधी तरह से अपनी असलियत पर आजाओ वर्ना तुम्हारे बच्चे को हमेशा हमेशा के लिए कायब कर दिया जाए कि शाबाश परफेसर शाबाश वाके ही तुम्हें एक अच्छे बाप भी हो अब एक समझदार दुलंड की तरह अपना मुख्रा भी दिखा दो कि अ कर दो आजाओ झाल दुम्हें अगला की तरह से लिए वाके थाया थाबाश वाके तुम्हें टुम्हें पर दो कि अब स्थम्हें एक स्थम्हें लिए को अबस्यूप अबस्वें दू़र आजाए